नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिशेत दोस्तों पस्तित हूं आप सभी की सेवा में एक बहद हिमातों पूरी जानकारी को ले करके जी हाँ खाली पेट न खाएं हम आपको जो बता रहे हैं ये साथ तरह के फूड खत्रे में पड़ सकती है जान अगर ऐसा आप करत है कि आप अपने दिन की शुरुवात कैसे करते हैं दरसल सुबह ही वह समय है जब यह तै होता है कि पूरे दिन आपकी मनोस्थिती कैसी रहने वाली है या आप कितने एक्टिव रहेंगे इसलिए सुबह पोस्टिक चीजों का सेवन करना चाहिए लेकिन खाली पेट कौन सी चीजें खानी चाहिए और क्या नहीं हम आपको बता रहे हैं इस प्रकार की साथ चीजें जिहां जिने भूल करके भी खाली पेट में नहीं खाना चाहिए खाली पेट केला खाने से शरीर में मैगनीशियम के महात्रा काफी बढ़ जाती है जिसकी वज़से शरीर में कैलसिय और मैगनीशियम के महात्रा में असंतुलन हो जाता है इसके अलावा चाय सुबह उड़ते ही चाय की छुषक्या लेने वाले लोग संभल जाए ऐसे लोगों को जानकारी के लिए बता दें कि चाय में मौझूद कैफीन से एसीड बढ़ता है इससे पाचन तंत्र की समस्या पैदा हो सकती है इसके अलावा मसालेदार भोजन सुबह सुबह या कभी भी खाली पेट में मसालेदार भोजन या चटपटा भोजन खाने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें नेचुरल एसीड होता है जो पेट के हाजमे को बिगार दे सकता है इसके अलावा मिर्च सुबह सुबह या दिन में कभी भी खाली पेट मिर्च या काली मिर्च खाने से गैस की समस्या हो सकती है मिर्च पाचंत अंतर को काफी नुकसान पहुंचाता है इसकी वजह से सीने में जलन इत्यादी होना शुरू हो जाता है टमाटर टमाटर में एसीद बहुत अधिक मात्रा में होता है इसलिए अगर इसका सेवन खाली पेट किया गया तो यह नुकसान दे हो सकता है खाली पेट टमाटर खाना पेट में पथरी का कारण भी बन सकता है इसके अलावा खट्टे फल खट्टे फलों में फ्रूट एसीड होता है यहीं अगर और फ्रक्टोज होने के कारण पाचन क्रिया धिमी हो जाती है इसके अलावा दवाएं अक्सर डौक्टर यह सलाँ देते हैं कि खाली पेट दवा बिलकुल न खाएं खाली पेट दवा motor काने से फीट में एसीड की शिकायत हो जाती है जिस से शरीर में इसीड का असंत तुलन पैदा हो जाता है यह शरीर के लिए नुकसान दे होता है इसलिए इन स्थितियों में यानि कि जो जो हमने फूर सभी आपको बताएं जिसे कि दवाएं खटे फॉल टमाटर मिर्च काली मिर्च मसालेदार भोजन चाय और केला इन चीजों को खाली पेट कभी भी नहीं खाना चाहिए आपको और टाइम पे खाने पे यह फायदा करती हैं लेकिन अगर इनका सिवन आप खाली पेट करते हैं तो यह आपके लिए नुकसान दायक बन जाती हैं तो दोस्तों यह थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के सा जुड़ेंगे को और बहद ही महतो पून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों